मामू बन गए सल्मान खान, सल्मान भायजान के अगर बात करें तो सल्मान भायजान के बेहन एक संतान को जन्न देने वाली हैं अक्टोबर में आईए क्या पूरा माजरा है और कैसे सोशल मीडिया पे इस पर बातचीत हो रही है मैं इस वीडियो में बताता हूँ नमस्कार स्वागत है आपका चैनल टेली खजाना में आ गया है यारो का यार होस्त राहुल भोच चैनल को प्राफट सब्सक्राइब करें और अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे नए चैनल राहुल भोच कॉमेडी को सब्सक्राइब नहीं किया है डिस्क्रिप्शन में लिंक डाला है जरूर मिलिये वहाँ पर मुझसे बातचीत करेंगे ऐसे में अब दोस्तो आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि आखिरकार ये पूरा माजरा क्या है दरसल ये पूरा माजरा और कुछ नहीं बलकि सल्मान खान की आन स्क्रीन सिस्टर के बारे में है यानि कि स्वारा भासकर स्वारा भासकर की रीसेंट भी शादी हुई थी दोस्तो जहां पे उनकी शादी जो है पहाद विहार एहमत के साथ हुई है जो कि समाजवाजी पार्टी के कारे करता है ऐसे में फहाद की अगर बात करें दोस्तों तो स्वारा और फहाद दोनु की एक फोटो स्वारा ने जो है तीन फोटो एच्छली रिसेंटली पोस्ट करें जहां पर उन्होंने यहां पर इस बात को लेकर लिखा कि sometimes all your prayers are answered all together blessed, grateful, excited and clueless as we step into a whole new world coming soon family new arrival October baby जहां दोस्तों फरहाद के साथ शादी करके मैं आपको बता दू तो स्वारा भासकर जो की प्रेम रतन धन पायो में सल्मान खान की सिस्टर का करदान निभाद चुकी है उन्होंने अपनी pregnancy की यह पोटोल डाली है कुछ जो की अपने अपने खास है एक्चल में दोस्तों आप लोगों को बता दू तो इस particular tweet के नीचे अगर आप जाएंगे तो सब लोग सल्मान खान को भाईजान को एड़रेट कर रहे हैं उनको tag कर रहे हैं और उनको tag करके बाद कह दें कॉंग्राचुलेशन भाई आप मामू बनने वाले हैं जी हाँ दोस्तों आप लोगों को बताना चाहता हूं कि इसके नीचे बहुत सारे कॉमेंट्स आया है लग बख कॉमेंट्स है नहीं ट्विटर पर ऐसे कॉमेंट नहीं दीखता है लेकिन हाँ इस पोस्त को 1.4 मिलियन लोगों ने देखा है दोस्तो और री टुइट जो है लाइक किया है तो ऐसे में सवरा भास कर जो कि तनुवेट्स मनू तनुवेट्स मनू रिटर्न्स जैसे फिल्मों में दिख चुकी हैं जो कि कंगनर रनौत के साथ काम कर चुती है शोशल मीडिया पे काफी ज्यादा कुछ न कुछ न कुछ न कुछ वो अपने राय अपने मामू बनने वाले हैं आपको क्या रिएक्षिन है जरूर बताईएगा चलता हूँ अपना ख्याल रखके हैं